जैव निम्नीकरणीय पदार्थ biodegradable वेस्ट और अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ non biodegradable वेस्ट क्या होते हैं, इनके उदाहरण देखेंगे और साथ ही हमारी जो ncert की 10th science की पाठ्यपुस्तक है उसके तीन प्रश्नों को भी समझेंगे। जैव निम्नीकरणीय पदार्थ क्या होते हैं? वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं जैव निम्नीकरणीय पदार्थ कहलाते हैं। जैसे हमारा किचन से निकलने वाला जो कचरा है वो जैव निम्नीकरणीय पदार्थ के अंतर्गत आता है, जो या तो बैक्टीरिया द्वारा डिकम्पोज हो जाएगा या नेचुरल ऑर्गेनिज्म द्वारा डिकम्पोज हो सकता है। तो जैविक प्रक्रम द्वारा जो अपघटित होगा वो जैव निम्नीकरणीय पदार्थ है। इसके उदाहरण में हम ले सकते हैं biodegradable वेस्ट में हमारा घास है, पुष्प है, चमड़ा है, फलों के छिलके हैं, केक है, किचन का वेस्ट है, लकड़ी है, ये सब जैव निम्नीकरणीय है। मतलब ये क्या होंगे, जैविक प्रक्रम द्वारा क्या होते हैं, ये अपघटित हो जाते हैं। और जो अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ होते हैं जैसे प्लास्टिक है, वो जैविक प्रक्रम द्वारा क्या होता है, अपघटित नहीं होता, वो लंबे समय तक पर्यावरण में बना रहता है और पर्यावरण में जो सदस्य हैं उनको क्या करता है, वो हानि पहुंचाता है। ये non biodegradable वेस्ट है, अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ है। इसके उदाहरण में हमने क्या देखा अभी, प्लास्टिक इसका उदाहरण है, धात्विक कैन, पेस्टिसाइड्स ये इसके उदाहरण है। तो ये अजैव निम्नीकरणीय है जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित नहीं होते। तो पहला प्रश्न ये हो सकता है कि क्या कारण है कि कुछ पदार्थ जो है वो जैव निम्नीकरणीय होते हैं तथा कुछ पदार्थ अजैव निम्नीकरणीय होते हैं। तो हम बता सकते हैं कि चूंकि कुछ पदार्थ जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं तो वो जैव निम्नीकरणीय है, और जो पदार्थ जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित नहीं होते हैं वो अजैव निम्नीकरणीय है। और इसीलिए कुछ पदार्थ जैव निम्नीकरणीय होते हैं और कुछ पदार्थ अजैव निम्नीकरणीय होते हैं। तो ये एक इस क्वेश्चन का हमारा आंसर हो जाएगा। दूसरा हमारा इसमें प्रश्न बन सकता है कि ऐसे दो तरीके बताइए जिससे अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ जो है पर्यावरण को प्रभावित करते हैं। मतलब ये वाले प्लास्टिक है, धात्विक कैन है, पेस्टिसाइड्स है, ये पर्यावरण को प्रभावित करते हैं, ये हम बता सकते हैं। तो इसका जवाब हम आसानी से दे सकते हैं कि हमें पता है कि प्लास्टिक के खाने से जो है पशुओं की मृत्यु हो जाती है, तो अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ है प्लास्टिक, वो पशु अगर उनको खा लेते हैं तो उनकी क्या होती है, मृत्यु हो जाती है। लंबे समय तक ये पर्यावरण में बने रहते हैं। और पेस्टिसाइड्स वगैरह हम जानते हैं मृदा की उर्वरा शक्ति को कम या क्या करते हैं, समाप्त कर देते हैं। ये क्या करते हैं, जल के प्रवाह को रोक के जल प्रदूषण का कारण बनते हैं, नालियों का अवरुद्ध होना है ना, इनका इसी के कारण होता है। तो ये इसमें से आप कोई दो कारण आप लिख दीजिएगा। और अगर वो ये पूछ ले कि ऐसे दो तरीके बताइए जिससे जैव निम्नीकरणीय पदार्थ पर्यावरण को प्रभावित करते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं। अब जैव निम्नीकरणीय में क्या है, फ़ायदे भी हैं, जैसे इनसे हम क्या कर सकते हैं, इनको अगर हम सही तरीके से समझदारी से इस्तेमाल करें तो किचन वेस्ट को या फलों के छिलके हैं या घास है, इनको हम क्या कर सकते हैं, इन, इनकी इनकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, खाद बना सकते हैं। और दूसरा ये है कि ये जो जैव निम्नीकरणीय पदार्थ होते हैं इनमें कार्बन की मात्रा अधिक होती है, तो ये कार्बन की मात्रा को वातावरण में क्या करते हैं, बढ़ाते हैं। तो ये पर्यावरण को इस तरीके से प्रभावित करते हैं। धन्यवाद।